Hello friends, EXIM Experts के इस नए video में मैं आपका स्वागत करता हूं। मेरा नाम है राहुल प्रधान। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इन videos के द्वारा हम नए इंपोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स की जो भी क्वेरीज है, जो भी उनके मन में प्रश्न है, उसको सॉल्व करने का प्रयत्न करते हैं ताकि आप एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के फील्ड में कॉन्फिडेंस के साथ आ सकें। अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है, कोई भी क्वेरी है, तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं या हमें ईमेल कर सकते हैं और साथ-साथ में video के कमेंट में भी आप अपने प्रश्नों को डाल सकते हैं, जिससे हम आपके क्वेरी को सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। अगर मैं आज के प्रश्न के बारे में बात करूं या आज की जो क्वेरी के बारे में बात करूं, तो ये एक क्वेरी है कि एक नए एक्सपोर्टर को अपने BUYER से कैसे TRUST बिल्ड करना चाहिए, या एक नया BUYER या एक BUYER एक नए एक्सपोर्टर्स के ऊपर कब TRUST करता है और हमें क्या स्टेप्स लेने चाहिए ताकि वो हम पर TRUST कर सके और वो हमें ऑर्डर दे सके। सो ऑब्वियसली ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए कि जब तक आपका BUYER आप पर TRUST नहीं करता तब तक डेफिनेटली वो आपको ऑर्डर नहीं देने वाला, और ऑर्डर नहीं मिलेंगे तो आपका बिजनेस आगे नहीं बढ़ने वाला। सो, सबसे पहली बात है कि एक किसी भी नए एक्सपोर्टर को अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस बनानी ज़रूरी है, यानी कि उसे अपनी, उसके पास अपनी वेबसाइट होनी चाहिए, उसके अलग-अलग बिजनेस टू बिजनेस वेबसाइट्स के ऊपर या पोर्टल्स के ऊपर उसका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, उस एक्सपोर्टर्स के गवर्नमेंट के साथ रजिस्ट्रेशन होने चाहिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड होना चाहिए। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें जो है वो ज़रूरी है और ये सारी इंफॉर्मेशन आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर लगा देनी चाहिए ताकि जब भी कोई भी BUYER आपकी वेबसाइट को विजिट करे तो उसको ये सारी इंफॉर्मेशन मिले ताकि उसको आप पर TRUST डेवलप हो। सेकेंडली, आपका सोशल मीडिया के ऊपर भी प्रेजेंस होना ज़रूरी है, जैसे कि लिंक्डइन हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया। तो ये अलग-अलग जो चैनल्स है या अलग-अलग जो पोर्टल्स है या अलग-अलग तरीके हैं जिसकी वजह से आप अपने कंपनी को और अपने प्रोडक्ट्स को मार्केटिंग कर सकते हो। क्योंकि आप जितना ज़्यादा सोशल मीडिया पर एक्टिव रहोगे उतना ज़्यादा आपका ऑनलाइन प्रेजेंस रहेगा, उतना ज़्यादा TRUST भी बिल्ड होगा। अभी ये तो पहले दो स्टेप हो गए। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड फेयर्स और एग्जीबिशंस के अंदर पार्टिसिपेट करना है, जिससे जो आपके फील्ड के रिलेटेड हो, जिसकी वजह से क्या होता है कि आपके फील्ड के अंदर जो रेगुलर लोग हैं जो बिजनेस करते हैं, यानी कि एक्सपोर्टर्स है या इंपोर्टर्स है या ट्रेडर्स है, उनसे आपकी कांटेक्ट हो, वो आपसे फेस टू फेस मिले और वो आप पर TRUST कर सके। जब ऐसा होता है तभी हम हमारे डील होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और मैं बार-बार ये दोहराता हूँ, बार-बार ये बताता हूँ लोगों को कि एक्सपोर्ट का बिजनेस जो है वो बेसिकली नेटवर्किंग का बिजनेस है। तो जितना ज़्यादा आपका नेटवर्किंग स्ट्रॉन्ग होगा, जितना ज़्यादा आपका नेटवर्क बड़ा होगा, उतना आपका बिजनेस डील्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप जितने ज़्यादा सेमिनार्स है, वर्कशॉप्स है या ट्रेड फेयर्स है या एग्जीबिशंस है आप अटेंड करोगे, तो इसका मतलब है कि आप ये एक पूरे नेटवर्क का एक पार्ट बन जाओगे और बार-बार लोगों से मिलने की वजह से लोग आप पर ज़्यादा TRUST करेंगे, उन्हें विश्वास हो जाएगा कि ये जो बिज़नेस है या ये जो कंपनी है वो ये बिज़नेस सीरियसली कर रही है and they are really an genuine player in the market. और उसकी वजह से हमें ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट ऑर्डर्स मिलने के चांसेस होते हैं। इसके अलावा जो हमारी टारगेट कंट्रीज़ है, यानी कि जो जिस मार्केट में हम हमारा गुड्स को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, वहाँ के भी बिजनेस टू बिजनेस पोर्टल्स है, उनके साथ रजिस्ट्रेशन करना या वहाँ पर हमारे मार्केटिंग करना, गुड्स को हमारी कंपनी की मार्केटिंग करना, ये भी इम्पोर्टेंट फैक्टर्स है जो डिसाइड करते हैं कि हमारा BUYER हम पर TRUST करेगा या नहीं। सो आई होप फ्रेंड्स कि भाई आपको एक आइडिया आ गया होगा कि किस तरह से बायर्स का TRUST जीता जा सकता है और किस तरह से एक्सपोर्ट्स के ऑर्डर्स हमारे पास आने के चांसेस बढ़ाए जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ऐसे कोई भी क्वेश्चन आपके मन में हो, कोई भी प्रश्न आपके मन में हो, तो आप डेफिनेटली हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं ईमेल से या हमारी वेबसाइट विजिट करके, या तो फिर हमारे यूट्यूब चैनल द्वारा भी आप हमें प्रश्न पूछ सकते हो। सारी इन्फॉर्मेशन आपको स्क्रीन पे मिल जाएगी, जैसे हमारा ईमेल आईडी आपको मिल जाएगा, हमारा फ़ोन नंबर आपको मिल जाएगा और हमारी ऑर्गेनाइजेशन नए एक्सपोर्टर्स और इंपोर्टर्स को ट्रेन करने का भी काम करती है, जिनको इस फील्ड का बेसिक नॉलेज देती है, किस तरह से कस्टमर से डील करना चाहिए, किस तरह से अलग-अलग गवर्नमेंट एजेंसी से डील करना चाहिए, क्या प्रोसीजर्स है एक्सपोर्ट या इंपोर्ट की, ये सारी प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन ट्रेनिंग हम देते हैं। तो अगर आप सीरियस हो इस बिज़नेस में आने के लिए या इस फील्ड में एंटर होने के लिए, तो I would recommend you कि आप डेफिनेटली हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए और हमें कांटेक्ट कीजिए, ताकि हम आपको इस फील्ड में विद कॉन्फिडेंस आने में मदद कर सकें। So till the next time, bye bye, thank you.